हम सभी के लाडले नेता और जिनकी संकल्पना से ये खासदार क्रीडा महोत्सव का आयोजन होता है, आदरणीय नितिन जी गडकरी, जिनके लिए हम सब लोग यहाँ पर आए हैं, लेजेंडरी कैप्टन ऑफ इंडिया, पहली बार जिनके नेतृत्व में भारत को वर्ल्ड कप में जीत मिली, ऐसे श्री कपिल देव जी, श्री डीएम किम जी, जसमीत सिंह जी, विकास महात्मे जी, सुलेखाताई कुंभारे जी, प्रवीण दटके जी, मोहन मते जी, प्र-, परिणय फुके जी, नागो गाणार जी, सम्माननीय बडोले जी, मिलिंद माने जी, दयाशंकर तिवारी जी, संदीप जोशी जी, जिनको पुरस्कार मिला, ऐसे बबन राव तायवाड़े जी, हमारे 25 युवा खिलाड़ी जिनको आज पुरस्कार से नवाजा गया, और उपस्थित सभी खेल प्रेमी बहन और भाइयों, मैं सबसे पहले पूरे नागपुर की ओर से कपिल देव जी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं और साथ ही नितिन जी का आभार व्यक्त करता हूं। ये केवल एक क्रीड़ा महोत्सव नहीं है, ये एक सेलिब्रेशन है। पूरे नागपुर में जितने हमारे खिलाड़ी हैं उनको एक ऐसा मौका मिलता है अपना हुनर दिखाने का, अपना खेल निखारने का, और जब किसी खिलाड़ी को सम्मानित करने के लिए स्वयं कपिल देव जी पहुंचते हैं तो मैं ऐसा मानता हूं कि इससे बड़ा दूसरा कोई मौका उसके जीवन का नहीं हो सकता। और यह संभव होता है केवल और केवल आदरणीय नितिन जी के कारण। मैं ऐसा मानता हूं, चाहे वो सांस्कृतिक महोत्सव हो या क्रीड़ा महोत्सव हो, अब नागपुर की एक अपनी पहचान बनी है और हर वर्ष ये पहचान और निखर कर सामने आती है। मैं आज के इस मौके पर हमारे सभी क्रीड़ा महोत्सव में काम करने वाले जितने हमारे साथी थे, संदीप जी है और उनके साथ की एक बड़ी टीम है, इन सभी का अभिनंदन करना चाहता हूं। विशेषतः हमारे खिलाड़ियों का अभिनंदन करना चाहता हूं, जिस प्रकार का पार्टिसिपेशन उन्होंने इसमें दिया और जो निरंतर बढ़ता जा रहा है। और फिर एक बार माननीय कपिल देव जी का स्वागत करते हुए अपने शब्दों को विराम देता हूं। जय हिंद, जय भारत।